देखिए, प्रसिद्ध कवि जयशंकर प्रसाद की एक कविता है, नारी तुम केवल श्रद्धा हो। क्या इसी तरह सियासत में सत्ताधारी नारी को केवल वोटर समझते हैं? ये एक बहुत ही अहम सवाल है जिसका मंथन करना सभी राजनीतिक नेताओं को चाहिए। जहां महिलाओं के एम्पावरमेंट के साथ सत्ता के मजबूतीकरण के लिए हर राज्य में महिला सम्मान के नाम पर पैसा देने वाली योजनाओं की होड़ है, उससे तो वैसा ही लगता है। अब देखिए ना, इसी में अब दिल्ली और हिमाचल प्रदेश भी शामिल हो गए हैं, जहां एक तरफ बजट कम करके दूसरी तरफ महिलाओं को हर महीने कैश देने वाली योजना जो है वो शुरू की गई है। दिल्ली में भी कुछ ऐसा है और हिमाचल में भी कुछ ऐसा ही देखने को मिल रहा है। तो जहां तक हम आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के इस मास्टर स्ट्रोक की बात करते हैं, तो हम आपको तफसील से बताना चाहेंगे कि लोकसभा चुनाव की तैयारियों में जुटी आम आदमी पार्टी ने दिल्ली सरकार के बजट में महिलाओं को प्रति महीने एक हजार रुपए सम्मान राशि देने की घोषणा की है। मुख्यमंत्री महिला सम्मान योजना के तहत राजधानी में 18 साल और उससे अधिक उम्र की उन महिलाओं को यह सम्मान राशि मिल सकेगी जिनके पास दिल्ली का आधार और मतदाता पहचान पत्र होगा। सरकारी नौकरी, सरकारी पेंशन और आय कर के दायरे में आने वाली महिलाएं इस सुविधा से बाहर होंगी। उधर हिमाचल प्रदेश की कांग्रेस सरकार ने विधानसभा चुनाव में घोषणा को अमल में लाते हुए इंदिरा गांधी प्यारी बहना सुख सम्मान निधि योजना लागू कर दी है और इसके तहत 18 से 60 साल की हर महिला को 1500 रुपए मासिक दिए जाएंगे। दिल्ली की वित्त मंत्री आतिशी मार्लेना ने विधानसभा में बजट पेश करते हुए राम राज्य की परिकल्पना को साकार करने का दावा किया और बता दें कि उस बजट में शिक्षा, स्वास्थ्य और विमेन एम्पावरमेंट पर बल दिया गया है। सरकार बिजनेस ब्लास्टर्स योजना स्कूलों के बाद अब विश्वविद्यालयों और आईटीआई में शुरू करेगी ये योजनाएं और वित्त वर्ष 2025 का एक एस्टिमेटेड बजट छिहत्तर हजार करोड़ रुपए का है। राशि पिछले साल की अपेक्षा 2800 करोड़ कम है। राज्य सरकार के 10 साल में यह पहला बजट है जिसमें बजट राशि बढ़ने की अपेक्षा कम हुई है। इसका सीधा असर किस पर पड़ेगा? इसका सीधा असर निश्चित तौर पर शिक्षा और स्वास्थ्य पर ही पड़ेगा। सो, अब देखा जाए तो ये एक पॉलिटिकल स्टंट ही तो है।
लेकिन देश के नक्शे पर महिलाओं के लिए ये जो स्कीम्स हैं जिनको ये नाम दिए गए हैं, प्यारी बहना योजना, लाडली योजना, ये वो स्कीम्स हैं जिसमें महिला सशक्तिकरण के साथ सत्ता सशक्तिकरण का भरोसा राजनेताओं को हो चला है। क्या यही वजह है कि दिल्ली में जब एक तरफ हेल्थ बजट पिछले साल के मुकाबले एक हजार वन थाउजेंड फिफ्टी सेवन करोड़ घट गया है, तो वहीं महिलाओं को हर महीने एक हजार रुपए देने वाले ऐलान पर तालियां पीटी जा रही हैं। ये क्या संदेश दे रहा है? मध्य प्रदेश की हम बात कर लेते हैं। राज्य में लाडली बहना योजना से महिलाओं के खाते में बारह सौ पचास रुपए हर महीने दिए जा रहे हैं। छत्तीसगढ़ की बात कर लो, महतारी वंदन योजना से इक्कीस साल से ऊपर की महिलाओं को हर महीने एक हजार रुपए देने की योजना चलने वाली है। साउथ रीजन में तमिलनाडु की बात कर लें, एक हजार रुपए हर महीने महिलाओं को दिया जा रहा है। और कुछ ऐसा ही पश्चिम बंगाल में भी है, जहां लक्ष्मी भंडार योजना में महिलाओं को एक हजार हर महीने दिए जा रहे हैं। महिलाओं के लिए तमिलनाडु में एम के स्टालिन सरकार ने एक योजना लागू की हुई है और इस योजना का नाम कलैगनार मगलिर उरिमई थोगई थित्तमत है और इसके तहत वहां की हर महिला को हर महीने एक हजार रुपए दिए जा रहे हैं, जो कि सीधे उनके बैंक अकाउंट में आते हैं। तो सरकार के दावे के मुताबिक इस योजना का लाभ अभी तक एक करोड़ से अधिक महिलाएं उठा चुकी हैं। कुल मिलाकर देश के नक्शे पर महिलाओं के लिए ये वो स्कीम्स हैं जिसमें महिला सशक्तिकरण के साथ आज सत्ता सशक्तिकरण का भरोसा राजनेताओं को हो चला है। सो, कुल मिलाकर जिस तरीके से बजट कम करके आप आ, महिलाओं को एक सेंटर में रखते हुए उनके संदर्भ में ये तमाम स्कीम्स ला रहे हैं, ये तो आप वही हुआ कि एक तरीके का एक पॉलिटिकल स्टंट ही है कि कुछ जो एक एलोकेशन होती है किसी खास कहें एक प्रोसेस के लिए, वहां से घटाया और दूसरा चल दिया। सरकार को इससे किसी तरीके का कोई नफा नुकसान नहीं, लेकिन हां वोटर को साधने की जो एक कोशिश है वो यहां पर जरूर की जा रही है। दिल्ली में केजरीवाल सरकार ने ना लोकसभा चुनाव के लिए महिलाओं को साधने का काम किया है, बल्कि कहीं ना कहीं हम हर पार्टी की बात करें, यहां पर आने वाले चुनावों को लेकर भी अपनी जो तैयारियां हैं वो कहीं ना कहीं उन्होंने शुरू कर दी हैं। तो एक तरीके का पॉलिटिकल स्टंट, हालांकि ये काम कितने आएगा इन पार्टियों के, ये देखने वाली बात होगी। एक छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं और ब्रेक के बाद हम आपको लिए चलेंगे सीधा यूनाइटेड नेशन, जहां पर यूनाइटेड नेशन के उच्चायुक्त द्वारा, एक अधिकारी द्वारा एक टिप्पणी की गई। वो टिप्पणी क्या थी और क्यों उससे भारत नाराज हुआ और भारत ने भी उस पर प्रतिक्रिया दी है। जानेंगे उस कोट को, पर पहले एक छोटे से ब्रेक ले रुकेंगे।